चलते हैं सहरसा जिले के सिमरी बख्तियारपुर प्रखंड के बलवाहाट में। यहाँ मिनी बाबा धाम के नाम से मशहूर बाबा मटेश्वर धाम मंदिर में अद्भुत शिवलिंग है। देखिए ये रिपोर्ट।
सहरसा जिले के सिमरी बख्तियारपुर प्रखंड के बलवाहाट में मिनी बाबा धाम के नाम से मशहूर बाबा मटेश्वर धाम मंदिर में एक ऐसा अद्भुत शिवलिंग है जो स्वयं अंकुरित हुआ है। काले पत्थर का यह चमत्कारी शिवलिंग पाताल से निकला प्रतीत होता है। ऐसा माना जाता है कि यह शिवलिंग चौदहवीं शताब्दी का है। साल दो हज़ार तीन में शंकराचार्य वासुदेवानंद सरस्वती ने इस शिवलिंग का दर्शन कर कहा था कि ऐसा अद्भुत शिवलिंग पहली बार देखा है। यह दुनिया का अनोखा शिवलिंग है। बताया जाता है कि यह मंदिर पत्थर से निर्मित था, लेकिन औरंगजेब शासन में इसे तोड़ दिया गया था, जिसके अवशेष अब भी मंदिर के प्रांगण में पड़े हुए हैं।
तऽ उत्तर वाहिनी गंगा के जे ओ बूंद बूंद जल गिरै छै, चैत बैसाख के समय जल बाबा में बढ़ै छै आ सावन भादव के महीना जल बाबा में कम होइ छै। कम होय के कारण छै कि पृथ्वी पर कतौ न कतौ बारिश भेनाइ। जब ये बारिश के संकेत होइ छै तऽ बाबा अपन प्रमाण देखा दै छै जे हम जल नीचा जा रहल छी। ई एक प्रमाण छै बाबा के। आ एहि बाबा के सावन महीना कम से कम तऽ पूरा मास में दस लाख बारह लाख से ऊपर डाक जल, दस लाख पाँच लाख सात लाख आठ लाख में कामोर जल, सामान जल, ई सब मिला के लमसम पच्चीस तीस लाख से ऊपर आबि जाइ छै।
बाबा मटेश्वर धाम मंदिर में शिवलिंग के पास सावन और भादो छोड़कर सालों भर जल भरा रहता है, जिसका पता लगाने में पुरातत्व विभाग भी आज तक सफल नहीं हो पाया है। इस शिवलिंग का पृथ्वी से कोई स्पर्श नहीं होकर काले पत्थर का बना चबूतरा और शिवलिंग के चारों ओर से गोलाई में डेढ़ इंच का शून्य स्थान है, जिसमें हमेशा जल भरा रहता है, जिसकी गहराई का वर्णन अवर्णनीय है। पीढ़ी दर पीढ़ी सदियां गुजर गईं, पर अब तक इसकी गहराई का पता नहीं लगाया जा सका है। मान्यता है कि इस मंदिर में जो भी मनोकामनाएं मांगी जाती हैं, महादेव उनकी मनोकामनाओं को जरूर पूर्ण करते हैं।
यहाँ बाबा का अद्भुत कृपा है, जो जिस मन से आता है बाबा उनको उस तरह से पूरा करते हैं।
जी, बाबा के दरबार में जो भी आदमी आते हैं वो अपनी मनोकामना लेकर के आते हैं और यहाँ जो भी मनोकामना लेकर के आते हैं उसका पूर्ण होता है।
सावन शुरू होते ही जैसे लोग कांवड़ लेकर देवघर स्थित बाबा बैजनाथ धाम जाते हैं, वैसे ही कांवड़ियों का जत्था मुंगेर गंगा घाट से कांवड़ में जल भरकर अस्सी किलोमीटर।